कि आप सबी नवजवानों को बहुत बहुत शुक्त कामना हैं आज काई दिन आपकी स्कील को आपके कौशल को समर्पित है 21 सदी के युवाओं की आज के मिलियनियल्स की अगर सबसे बड़ी कोई ताकत है तो उनकी स्कील है उनकी स्कील एक्वाइर करने की शमता है साथियों कोरोना के इस संकट ने वर्क कल्चर के साथ ही नेचर आप जॉब को भी बदल करके रख दिया है और बदलती हुई नित्य नूतन टेक्नोलोजी ने भी उस पर प्रभाव पैदा किया है नए वर्क कल्चर और नए नेचर आप जॉब को देखते हुए हमारे युवा नई नई स्किल्स को तेजी से अपना रहे हैं वैसे साथियों कई लोग मुझसे पूछते हैं कि आज के दौर में बिजनेश और बाजार इतनी तेजी से बदलते हैं कि समझी नहीं आता रिलेवेंट कैसे रहा जाएं कोरोना के इस समय में तो यह सवाल और भी एहम हो गया है साथियों मैं इसका एक ही जवाब देता हूँ रिलेवेंट रहने का मंत्र है स्किल रिस्किल और अप्स्किल स्किल का अर्थ है आप कोई नया हुनर सिखें जैसे कि आपने लकड़ी के एक टुकड़े से कुर्सी बनाना सिखा तो आपका हुनर हुआ आपने लकड़ी के उस टुकड़े की कीमत भी बढ़ा दी वैल्यवेडिशन किया लेकिन यह कीमत बनी रहे इसके लिए नई डिजाइन नई स्टाइल यहने रोज कुछ नया जोड़ना पड़ता है उसके लिए नया सीखते रहना पड़ता है और कुछ नया सीखते रहने का मतलबी है रिस्किल और हमारी जो स्कील है उसका और विस्तार करना जैसे छोटे मोटे फरनीचर बनाते बनाते आप और भी चीज़े सीखते जाए पूरा का पूरा आफिस डिजाइन करने लग गए तो वो हो गया अप्स्किल स्कील रिस्किल और अफ्स्किल का यह मंत्र जानना समझना और उसका पालन करना हम सभी के जीवन में बहुत महत्वपूर है वैसे जब मैं स्कील की बात करता हूं तो मुझे अपने बहुत पुराने जानने वाले हमेशा याद आते हैं मेरा सीधा परिचे तो नहीं था लेकिन हमारे जानने वाले सर्जन बताते रहते थे वो उनके किसी परिचीत के विश्य में बताते थे कि वो ज़्यादा पढ़े लिखे तो नहीं थे लेकिन उनकी हैंड राइटिंग बहुत अच्छी थी समय के साथ उन्होंने अपने हैंड राइटिंग में और भी नए स्टाइल जोड दिये यानि खुद को रिस्किल किया उनकी ये स्किल देखकर लोग खुद उनके पास पहुंचने लगे लोग उनसे कहते थे कि हमारे यहां स्पेशल ओकेजन है तो इन्विटेशन कार्ड पर नाम बगेरे लिखने का काम आप कीजिए बात में उन्होंने खुद को रिस्किल किया अप्स्किल किया उन्होंने कई और लेंग्विजिज में लिखना शुरू किया और इस तरह से एक पकार्टे वो उनका कारोबार बन गया बैठे बिठाए लोग उनके पास एक काम लेकर के आने लगे शौग से पनपा हुआ एक हुनर, रोजी रोटी का और सम्मान का भी एक माध्यम बन गया Friends, skill is something which we give to ourselves, which grows with experience. Skill is timeless, it keeps getting better with the time. Skill is unique, it makes you different from others. Skill is a treasure that nobody can take away. And skill is self-reliance, it is not only make one employable, but also self-employable. Skill किये दा ताकत जो है, इंसान को कहां से कहां पहुचा सकती है. साथियों, एक सफल व्यक्ति की ये बहुत बड़ी निशानी होती है, कि वो अपनी skill बढ़ाने का कोई भी मोका जाने न दे, इतना ही नहीं, मोका ढूनता रहे. Skill के प्रती अगर आपमें आकर्षन नहीं है, कुछ नया सिसने की ललक नहीं है, तो जीवन ठहर जाता है. एक रुकावट से महसूस होती है, एक प्रकार से वो व्यक्ति अपने व्यक्तित्व को, अपनी प्रस्नालिट्र को ही बोज बना जिता है, और खुद के लिए नहीं, अपने स्वजनों के लिए भी बोज बन जाता है. वहीं स्कील के प्रती आकर्शन जीने की ताकत देता है, जीने का उत्साह देता है, स्कील जिर्फ रोजी, रोटी और पैसे कमाने का जरिया नहीं है. जिन्दगी में उमंग चाहिए, उत्साह चाहिए, जीने की जीद चाहिए, तो स्कील हमारे ड्राइविंग फोर्स बनती है. हमारे लिए नई प्रेणा लेकर आती है, उर्जा का काम करती है. और उम्र कोई भी हो, चाहिए युवा वस्ता हो, या बुजूर्ग, अगर आप नई नई स्कील सिख रहे हैं, तो जीवन के प्रती उत्साह कभी कम नहीं होगा. साथियों, स्कील की क्या ताकत होती हैं, इससे जुड़ा हर किसे का कुश्रों को जनुब होगा. मुझे भी आज जब आपसे बात कर रहा हूँ, तो एक पुरानी घटना याद आती है. और ये तब की बात है, जब मैं युवा आवस्ता में, ट्राइवल बेल्ट में एक वॉलिंटर के रुप में काम करता था. और कुछ समस्ताओं के साथ मिलकर के मैं उनसे काम कर लेता था, तो एक बार एक समस्ता के साथ उनके लोगों के साथ नहीं बाहर जाना था, तो उनकी जीप में हम सब जाने वाले थे. लेकिन वो जीप सुभे जब निकलना था उसी समय चली नहीं, अब वो जंगलों में भटकते भटकते वो जीप भी ऐसी थी, हम सब लोग लगे काफी कुछ कोशिश की, धके मारे सब किया, लेकिन गाड़ी चली नहीं, आखिर कर साथ, आट बजगे तो फिर किसी एक मिकेनि को बुला लिया, उसने आकर के कुछ इदर-उदर किया और दो मिनिट में ठीक कर दिया, फिर उसको पूछा केतने बैसे तो बले 20 रुपिया, उस जमाने में 20 रुपे की किमित भहत होती थी, लेकिन हमारे एक साथी ने कह रहा है ने यार, दो मिनिट का काम और तुम 20 ये दो मिनिट का 20 रुपे नहीं ले रहा हूँ, 20 सांसे काम करते-करते मैंने जो स्कील मेरे में आई है, जो अनुभव जुटाया है, ये 20 रुपे उसका है, मैं समगता हूँ, ये ही होती है, स्कील की ताकत, स्कील आपके काम का ही नहीं, आपके भी प्रतिभा को, बना देता है और साथियों यहां एक और चीज समझने बहुत जरूरी है कुछ लोग नौलेज और स्कील को ले करके हमेशा कन्फूज में रहते हैं या कन्फूज़ पादा करते हैं ऐसे लोगों को मैं हमेशा एक छोटा सा उधार देता हूँ आप बुक्स में पढ़ सकते हैं यूटूब पर वीडियो देख सकते हैं कि साइकल कैसे चलाई जाती हैं साइकल पर कैसे बैठना है साइकल कैसी होती है कौन सा पूर्जा क्या काम करता है कहां हैंडल पकड़ना है कहां ब्रेक लगाना सब उसमें आपको वीडियो में भी देखेगा यह सब नौलेज है आपको नौलेज है इसलिए आप साइकल चला जाएंगे यह सब गयरंटी नहीं है लेकिन वास्ताओं में एक्चुल में जब साइकल चलाना होता है तो स्कील की ज़रुत पड़ती है आप कोई खुद को दिरे-दिरे आजाता है और फिर आप अपनी मस्ती में भी साइकल चलाते हैं चलते रहते कोई तकलिफ नहीं होती है जैसे जैसे आपने इस कला को सीख लिया इस टैलेंट में आ गई स्कील आ गई आपको कभी दिमाग का पाना भी नहीं पड़ता है और इस फर्क को समझना साशन से लेकर के समाज के हरस्तर पर बहुत जरूरी होता है आज भारत में नौलेज और स्कील दोनों में जो अंतर है उसे समझते हुए ही काम हो रहा है आज से पांच साल पहले आज के ही दिन स्कील इंडिया मिशन इसी सोच के साथ शुरू किया गया था इसका मकसद यही था कि यूद को नौलेज के साथ ही स्कील भी मिले है कौशल भी मिले है इसके लिए देश भर में सेंकडो प्रधान मंतरी कौशल विकास केंदर खोले गए आईटी एईज के संख्या बढ़ाई गई उनमें लाखों नई सीट जोड़ी गई इस दोरान पांच करोड से जादा लोगों को स्कील डेवलप्मेंट किया जा चुका है और यह अभ्यान निरंतर जारी है सात्यों तेजी से बदलती हुई आज की दुनिया में अनेक सेक्टरों में लाखों स्कील लोगों की ज़रुद है विशेशकर स्वास्त सेवाओं में तो बहुत बड़ी संभावनाए बन रही है यही समझते हुए अब कौशल विकास मंत्रा ले ने दुनिया भर में बन रहे इन अवसरों की मैपिंग शुरू की है कोशिक यही है कि भारत के युवा को अन्य देशों की जरुरतों के बारे में उसके समद में भी सही और सटिक जानकारी मिल सके किस देश में हेल्थ सर्विस में नए द्वार खुल रहे हैं किस देश में कौन से सर्विस सेक्टर में क्या डिमांड बन रही है इसमें जुड़ी जानकारी अब तेजी से भारत के युवाओं को मिल सकेगी अब जैसे मर्चेंड नेवी का उदान ले तो भारत समेच पूरी धुनिया को सेलर्स की बहुत जरूरत है हमारी तो साड़े साथ हजार किलोमीटर से लंबी कोस्ट लाइन है बड़ी संख्या में हमारा यूत समुद्रव और तर्टिय परिस्थितियों से परिचीत है अगर इस शेत्र में स्कील को बढ़ाने पर काम किया जाए तो दुनिया भर को हम लाखों एक्सपर्ट सेलर्स दे सकते हैं और अपने देश की कोस्ट्रल एकॉनोमी को भी मजबूत कर सकते हैं मैपिंग की वज़े से अब इस तरह की जानकारिया देने का काम और आसान हो जाएगा इसके अलावा चार प्याट दिन पहले देश में स्किल मैपिंग का एक पोर्टल भी शुरू किया गया है ये पोर्टल स्कील्ड लोगों को स्कील्ड समीकों की मैपिंग करने में अहम भूमिका निभाएगा इससे एम्प्लोएर्स एक क्लिक में ही स्कील्ड मैंन पावर तक पहुँच पाएंगे खास कर जो समीक हाल फिलहाल में शहरों से अपने गाउं में गए है उन्हें इसे बहुत मदद मिल पाएगी आपने इधर बीच देखा भी होगा कि कैसे एक खास किल्ड सेट के साथ गाउं पहुँचे लोगों ने गाउं का काया कल्प करना शुरू कर दिया है को स्कूल को पेंट कर रहा है तो को डिजाइन के घर बनवा रहा है छोटी बड़ी हर तरब की ऐसी ही स्कील आत्म निरभर भारत की ही बहुत बड़ी शक्ति बनेगी मैं देश के युवाओं को वर्ल्ड यूद स्कील डे पर एक बार फील बहुत बहुत शुब कामना ये देता हूं और वैश्विक महामारी का यूग है तो मेरा भी कर्तब में बनता है कि एक बार मैं बार बार एक चीज को दोहराता ही रहूं और सिर्फ मैं न दोहरा हूं आप भी दोहराई ये और वो क्या है पहले तो मैं चाहूंगा आप स्वस्त रहिए दूसरा दोगज की दुरी का पालन करते रहिए मास्क पहनना न भूले थूंकने की आदत सबको छोड़ने के लिए समझाते रहिए और जिस काम के लिए आज इखटे हुए हैं उस मंत्र को हमेशा याद रखे कितना ही पड़े लिखे क्यों न हो कितनी ही डिग्रिया क्यों न हो फिर भी निरंतर स्कील भी बढ़ाते रहना चाहिए लगातार नई नई स्कील के लिए अपने आपको तयार करना चाहिए जिन्दगी जीने का आनंद आएगा जिन्दगी के नए अवसरों को पाने का आनंद आएगा और मुझे की प्रगति करेंगे देश की भी प्रगति करेंगे बहुत बहुत धन्यवाद आपको बहुत शुब कामना है आप सुन रहे थे इस स्किल इंडिया दिवस्त के जोड़ आपको प्रगति की अओर।